हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
ज्योतिष रतन लाइव चैनल में हमारे सभी श्रोतागणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। मेष राशि से लेकर के और मीन राशि तक सभी राशियों के जो जातक हैं उनके विषय में अलग अलग बताएंगे कि उनका आज का दिन कैसा रहने वाला है ग्रह गोचर की स्थिति के आधार पर। और मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा और मेरी ओर से भी आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। तो इससे पहले कि हम आपके राशिफल की चर्चा आरंभ करें, सर्वप्रथम आज का जो पंचांग है उसकी जानकारी भी आपको देंगे। तो देखिए, दिनांक बाईस दिसंबर दो हज़ार बीस, दिन मंगलवार, संवत दो हज़ार सतहत्तर, हिंदी का महीना है मार्गशीर्ष, पक्ष शुक्ल पक्ष, तिथ अष्टमी जो कि शाम छह बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगी। उसके पश्चात नवमी तिथि आरंभ होगी। आज का नक्षत्र रहेगा उत्तरा भाद्रपद, योग आज का व्यतिपात और आज करण है बव। चंद्रमा मीन राशि में संचार कर रहे हैं और आज के राहु काल का समय है शाम तीन बजकर छह मिनट से लेकर शाम चार बजकर सत्ताईस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त है क्षमा करें दोपहर बारह बजकर दो मिनट से दोपहर बारह बजकर पचास मिनट तक। और जो भी आज आपको शुभ कार्य कोई करना है तो आप इस अभिजीत मुहूर्त में कर सकते हैं। ये बहुत ही शुभ मुहूर्त माना जाता है सभी प्रकार के शुभ कार्यों के लिए। तो ये था साथियों आज का पंचांग। अब चर्चा करेंगे आपके राशिफल के विषय में और सबसे पहले आरंभ करेंगे मेष राशि से। तो आइए जानते हैं। दोस्तों के साथ आज आपकी शाम अच्छी रहने वाली है, लेकिन ज्यादा खाना खाने से बचें क्योंकि यह आपकी अगली सुबह खराब कर सकता है। लंबे समय से अटके मुआवजे और कर्ज आदि आखिरकार आपको मिल तो जाएंगे और बच्चे जो हैं आपके भविष्य की योजना बनाने की अपेक्षा घर के बाहर ज्यादा समय बिताकर आपको निराश कर सकते हैं। प्यार की ताकत आपको प्यार करने की वजह देती है। जो कला और रंगमंच आदि से जुड़े हुए हैं उन्हें आज अपना कौशल दिखाने के लिए बहुत से नए मौके मिल सकते हैं। दिन आज आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। दोस्तों दो, दूसरों के साथ साथ आप अपने लिए भी वक्त निकाल पाएंगे। जीवन साथी के साथ थोड़ा हंसी मजाक, थोड़ी छेड़छाड़ आपको किशोर अवस्था में ले जाएगी। तो मित्रों, ये था आज आपका दिन कैसा रहने वाला है इसकी चर्चा मेष राशि के जातकों के विषय में। अब आज का उपाय क्या रहने वाला है आपके लिए, तो देखिए, अपने इष्ट देव को पूजा में लाल सिंदूर अर्पित करने से आपका दिन बहुत ही शुभ रहेगा। अब हम चर्चा करेंगे जो वृषभ राशि के जातक हैं उनका आज का दिन कैसा रहने वाला है, तो आइए जानते हैं। अपने मनमौजी और जिद्दी स्वभाव को काबू में रखें, खास तौर पर किसी जलसे या पार्टी में, क्योंकि ऐसा ना करने पर वहां का माहौल तनावग्रस्त हो सकता है। नया आर्थिक करार अंतिम रूप लेगा और धन आपकी तरफ आएगा। परिवार के लिए किसी अच्छे और ऊंचे लक्ष्य को हासिल करने के नजरिए से समझ बूझकर थोड़ा खतरा आज उठाया जा सकता है। चूंकि मौकों की वजह से डरे नहीं, जो चूक गए मौके उनके कारण आपको डरना नहीं है। जो मौके निकल गए निकल गए। प्रेम के नजरिए से आज का दिन आपके लिए खुशियों से भरा हुआ होगा। नई शुरू की परियोजनाएं उम्मीद के मुताबिक परिणाम आज नहीं दे पाएंगी। अगर आप यात्रा कर रहे हैं तो सभी जरूरी दस्तावेज साथ रखना ना भूलें। आपका जीवन साथी आपको प्यार का एहसास देना चाहता है, उसकी मदद कीजिए। आज का उपाय रहेगा आपके लिए, नौकरी या व्यापार में अगर आप लाभ अर्जित करना चाहते हैं आज, तो अपने जूतों के तलुओं में तांबे की साथ साथ कील लगवा सकते हैं। मिथुन राशि, मिथुन राशि का दिन आज कैसा रहेगा जातकों का, तो आउटडोर खेल आपको आकर्षित करेंगे। ध्यान और योग आपको फायदा पहुंचाएंगे। जो लोग अब तक पैसे को बिना वजह ही उड़ा रहे थे, आज उन्हें अपने आप पर काबू रखना होगा और धन की बचत करनी होगी। कोई नया रिश्ता न सिर्फ लंबे वक्त तक कायम रहेगा बल्कि फायदेमंद भी साबित होगा। अपनी दीवानगी को आज आप काबू में रखें, नहीं तो यह आपके प्रेम संबंध को मुश्किलों में डाल सकता है। आपके लिए आज बहुत सक्रिय और लोगों से मेलजोल भरा दिन रहने वाला है। लोग आपसे आपकी राय मांगेंगे और जो भी आप कहेंगे उसे बिना सोचे मान भी लेंगे। दिन आज आपका अच्छा रहेगा। दूसरों के साथ साथ आप अपने लिए भी वक्त निकाल पाएंगे। चीजें आपकी इच्छा के मुताबिक नहीं चलेंगी, लेकिन अपने हमदम के साथ आप अच्छा समय गुजारेंगे। आज का उपाय रहेगा आपके लिए गणेश जी के मंदिर में एक काला सफेद झंडा, पताका जिसको बोलते हैं, दान में देने से आपके संबंध सभी के साथ और विशेषकर प्रेम संबंध बहुत अच्छे होंगे, मजबूत होंगे। अब चर्चा करेंगे कर्क राशि के जातक जो हैं उनके विषय में कि आज उनका दिन कैसा रहने वाला है। तो आइए जानते हैं। थोड़ा आज आपको विश्राम करना चाहिए और काम के बीच बीच में जितना हो सके उतना आराम अवश्य करें। आपके घर से जुड़ा निवेश फायदेमंद रहेगा। बच्चे आपको अपनी उपलब्धियों से गर्व का अनुभव कराएंगे।
अपने प्रिय से कुछ भी तल्ख कहने से बचें। कुछ ऐसा उल्टा सीधा आपके मुंह से ना निकल जाए कि जिससे कि आपस में तनाव पैदा हो, नहीं तो बाद में आपको फिर उसके लिए पछताना भी पड़ सकता है। कार्य क्षेत्र में आपका कोई प्रतिद्वंदी आज आपके खिलाफ कोई साजिश कर सकता है, इसीलिए आज आपको आंख कान खोलकर काम करने की आवश्यकता है। सामाजिक और धार्मिक समारोहों के लिए बेहतरीन दिन रहेगा। जीवन साथी के कारण कुछ नुकसान हो सकता है। आज का उपाय आपके लिए रहेगा, अच्छी लव लाइफ के लिए किसी भी गरीब जो गरीब व्यक्ति है उसको चमड़े के जूते दान करें। अब हम जानेंगे सिंह राशि के जातकों का आज का दिन कैसा रहने वाला है। तो आइए जानते हैं। लंबे समय से चली आ रही अपनी बीमारी का इलाज अपनी मुस्कान से करें, क्योंकि यह सभी परेशानियों की सबसे कारगर दवा है। आज आप काफी पैसे बना सकते हैं, लेकिन इसे अपने हाथों से फिसलने बिल्कुल भी ना दें। घर में साफ सफाई की जरूरत तुरंत है। हमेशा की तरह इस काम को अगली बार के लिए बिल्कुल भी ना टालें और कमर कसकर जुट जाएं। अपने रोमांटिक ख्यालों को हर किसी को बताने से बिल्कुल परहेज करें, बचें। आज आपके पास अपनी धनार्जन की क्षमता को बढ़ाने के लिए ताकत और समझ दोनों ही होंगे। सेमिनार और प्रदर्शनी यदि आपको नई जानकारियां और तथ्य मुहैया कराएंगे, जीवन साथी से बिना पूछे योजना बनाएंगे तो उनकी ओर से नकारात्मक प्रतिक्रिया मिल सकती है। उपाय, आज का उपाय आपके लिए रहने वाला है, लाल या भूरे रंग की गाय को रोटी में गुड़ रखकर खिलाने से आपके संबंध, विशेषकर प्रेम संबंध, बहुत अच्छे और मजबूत होंगे। अब हम चर्चा करेंगे कन्या राशि के जातकों के विषय में कि उनका आज का दिन कैसा रहने वाला है। आइए जानते हैं। अपनी शारीरिक सेहत सुधारने के लिए संतुलित आहार लें। आज आपके भाई बहन आपसे आर्थिक मदद मांग सकते हैं और उनकी मदद करके आप खुद आर्थिक दबाव में आ सकते हैं। हालांकि स्थिति जल्द ही सुधर भी जाएगी। बच्चे आपको घरेलू कामकाज निपटाने में मदद करेंगे आपकी। अपने साथी को भावनात्मक तौर पर ब्लैकमेल करने से बचें। कार्य क्षेत्र में परिस्थितियां आपके पक्ष में लगती हैं। आज आप व्यस्त दिनचर्या के बावजूद भी अपने लिए समय निकाल पाने में समर्थ रहेंगे और इस खाली समय में अपने परिवार वालों के साथ गुफ्तगू कर सकते हैं। जीवन साथी की खराब सेहत के चलते आज आप थोड़े चिंताग्रस्त ग्रस्त रह सकते हैं। आज का उपाय आपके लिए रहेगा, विकलांग लोगों की सेवा करें, उससे आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा और आपके घर में भी खुशहाली बनी। तुला राशि के जातकों के विषय में जानेंगे अब कि उनका आज का दिन कैसा रहने वाला है। आज का दिन मौज मस्ती और आनंद से भरा रहेगा, क्योंकि आप जिंदगी को पूरी तरह जिएंगे। आपके माता पिता आपकी फिजूल खर्ची को देखकर आज चिंतित हो सकते हैं।
और इसीलिए आपको उनके गुस्से का शिकार भी होना पड़ सकता है। परिवार के साथ सामाजिक गतिविधियां सभी को खुश रखेंगी। आज प्रेम संबंधों में अपने स्वतंत्र विवेक का इस्तेमाल कीजिएगा। आपके पास आज अपनी क्षमताओं को दिखाने के मौके होंगे। पैसा, प्यार, परिवार से दूर होकर आज आप आनंद की तलाश में किसी आध्यात्मिक गुरु से मिलने जा सकते हैं। लंबे अरसे के बाद जीवन साथी के साथ काफी वक्त गुजारने का मौका मिल सकता है। आज का उपाय आपके लिए रहेगा किन्नरों को, यानी कि बुध नपुंसक हैं इसलिए किन्नरों का भूल कर भी अपमान ना करें। वे यथाशक्ति इनको दान देने से आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत ही होगी। यह था आज का उपाय। आगे हम चर्चा करेंगे कि जो वृश्चिक राशि के जातक हैं उनका आज का दिन कैसा जाने वाला है। तो आइए जानते हैं। यह हंसी की चमक से उजला दिन है। जब ज्यादातर चीजें आपके मन के मुताबिक होंगी, रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा और आर्थिक हालात में भी आपके सुधार आएगा। आपकी ज्ञान की प्यास आपको नए दोस्त बनाने में मददगार साबित होगी। जिंदगी की हकीकत का सामना करने के लिए आपको अपने प्रिय को कम से कम कुछ वक्त के लिए भूलना होगा। बिना गहराई के समझे बूझे किसी व्यावसायिक या कानूनी दस्तावेज पर बिल्कुल भी हस्ताक्षर ना करें। अगर आप खरीदारी पर जाएं तो जरूरत से ज्यादा जेब ढीली करने से भी बचें। अपने जीवन साथी की नुक्ताचीनी से आप आज परेशान हो सकते हैं, लेकिन वह आपके लिए कुछ बढ़िया भी करने वाला है। आज का उपाय आपके लिए रहेगा ओम ऐं ह्रीं श्रीं शनिश्चराय नमः। इस मंत्र का सुबह शाम ग्यारह बार उच्चारण करने से आपके परिवार का माहौल दुरुस्त होगा, खुशगवार होगा और आपके प्रेम संबंधों में भी मजबूती आएगी। अब हम चर्चा करेंगे कि जो धनु राशि के जातक हैं आज का दिन उनका कैसा रहने वाला है। तो आइए जानते हैं। आज आप खुद को सुकून में और जिंदगी का लुत्फ उठाने के लिए सही मनोदशा में पाएंगे। उधार मांगने वाले लोगों को नजरअंदाज कीजिएगा। आज का दिन खुशियों से भरा हुआ रहेगा क्योंकि आपका जीवन साथी आपको खुशी देने का हर प्रयास करेगा। आज आप खुद को अपने प्रिय के प्यार से सराबोर महसूस करेंगे और इस लिहाज से आज का दिन बहुत खूबसूरत रहने वाला है। दोस्त आपको तारीफ से सराबोर कर देंगे क्योंकि आप बहुत कठिन काम पूरा करने में कामयाब होंगे। दिन की शुरुआत भले ही थोड़ी थकाऊ रहने रहे, लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा आपको अच्छे फलों की प्राप्ति होने लगेगी। दिन के अंत में आपको अपने लिए समय मिल पाएगा और आप किसी करीबी से मुलाकात करके इस समय का सदुपयोग कर सकते हैं। बढ़िया खाना, रोमानी पल और जीवन साथी का साथ, यही खास है आज। आज का उपाय आपके लिए रहने वाला है घर में सरकंडे या तिलियों की चिक खिड़की दरवाजे पर लगाना आर्थिक स्थिति के लिए बहुत शुभ रहेगा। अब हम चर्चा करेंगे जो मकर राशि के जातक हैं कि उनका आज का दिन कैसा रहने वाला है इस विषय में। तो आइए जानते हैं। आपका उदार स्वभाव, जो आपका स्वभाव है उदार स्वभाव, आज आपके लिए कई खुशनुमा पल लेकर आएगा। आज आप अपने घर के वरिष्ठ जनों से पैसे की बचत करने को लेकर कोई सलाह ले सकते हैं और उस सलाह को जिंदगी में जगह भी दे सकते हैं। बहन का स्नेह आपको प्रोत्साहन देगा, लेकिन छोटी मोटी बातों पर आपा खोने से बचिएगा, क्योंकि इससे आपके हितों को नुकसान ही पहुंचेगा। आपको पहली नजर में किसी से प्यार हो सकता है। ऐसे लोगों से साथ जुड़ें जो स्थापित हैं, पहले से एस्टेब्लिश्ड हैं और भविष्य के रुझानों को समझने में आपकी मदद भी कर सकते हैं। आप चाहें तो परेशानियों को मुस्कुराकर दरकिनार कर सकते हैं या फिर उनमें फंसकर परेशान हो सकते हैं। चुनाव आपको ही करना है। आपका जीवन साथी वाकई आपके लिए फरिश्तों की तरह है और आपको आज यह एहसास भी हो जाएगा। आज का उपाय रहेगा आपके लिए चंद्र उदय के बाद, चंद्रमा जब उदय होंगे उसके बाद चंद्रमा की किरणों में बैठकर खीर खाने से आपका पारिवारिक सुखों में वृद्धि होगा। कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातकों के विषय में जानते हैं कि दूसरों के लिए खराब नियत रखना मानसिक तनाव को जन्म दे सकता है। इस तरह के विचारों से आप बचें, क्योंकि ये समय की बर्बादी करते हैं और आपकी क्षमताओं को खत्म करते हैं। उधार मांगने वाले लोगों को आज आप पूरी तरह से नजरअंदाज करें। आज ना सिर्फ अजनबियों से बल्कि दोस्तों से भी आपको सावधान रहने की हम सलाह देते हैं। आपका प्रिय दिन भर आपको याद करने में समय बिताएगा। कार्य क्षेत्र में आपके प्रतिद्वंदियों को अपने गलत कार्यों का फल मिलेगा। दूसरों की राय को गौर से सुनिए। अगर आप आज वाकई फायदा चाहते हैं तो संभावना है कि आपके और आपके जीवन साथी के बीच तनाव और ज्यादा बढ़ सकता है। इससे बचाव ना करने की स्थिति में इसके दूरगामी परिणाम अच्छे नहीं रहेंगे। आज का उपाय रहेगा आपके लिए गणेश चालीसा व गणेश जी की आरती का पाठ करने से आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। और अंत में जो मीन राशि के जातक हैं उनके विषय में जानेंगे कि उनका आज का दिन कैसा रहने वाला है। तो देखिए, एक आध्यात्मिक व्यक्ति आशीर्वाद की वर्षा करेगा और मन की शांति लेकर आएगा। होशियारी से आज आप अपने धन का निवेश करें। आज आप जिस सामाजिक कार्यक्रम में जाएंगे वहां आप सबके ध्यान का केंद्र बनेंगे।
किसी से अचानक हुई रोमानी मुलाकात आपका दिन अच्छा बनाएगी। भागीदार आपकी योजनाओं और व्यावसायिक ख्यालों के प्रति उत्साही होंगे। दिक्कतों का तेजी से मुकाबला करने की आपकी क्षमता आपको एक खास पहचान दिलाएगी। शादी के ठीक पहले के खूबसूरत दिनों की याद ताजा हो सकती है। वहीं छेड़छाड़, आगे पीछे घूमना और इजहार गर्माहट पैदा करेंगे आपके जीवन में। आज आज का उपाय रहेगा आपके लिए गणेश जी को दुर्वा घास चढ़ाने से आर्थिक स्थिति आपकी बेहतर होगी। तो ये था मेष राशि से लेकर मीन राशि तक का dainik rashifal, दिनांक बाईस दिसंबर दो हज़ार बीस। अब समय आ गया है साथियों अपनी वाणी को विराम देने का और आप सभी श्रोतागणों से इजाजत लेने का। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।